ॐ भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवाः भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः स्थिरैरङ्गैस्तुष्टुवागंसस्तनूभिः व्यशेम देवहितं यदायुः। स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धश्रवाः स्वस्ति न पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति नस्तार्क्ष्यो वरिष्ठनेमिः स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः। प्रज्ञानांशु प्रतानि स्थिरचरनिकर व्यापभिर्व्याप्य लोकान् भुक्त्वा भोगांस्तविष्ठान् पुनरपि धिषणो भासितान् कामजन्यान्। पीत्वा सर्वान् विशेषान् सपिति मधुरभुङ् मायया भोजयन्नो मायासङ्ख्यातुरीयं परममृतमजं ब्रह्म यत्तत्नतोऽस्मि। यो विश्वात्मा विदज विषयान् प्राश्य भोगांस्तविष्ठान् पश्चादन्यान् स्वमिति विभवान् ज्योतिषा स्वेन सूक्ष्मान्। सर्वानेतान् पुनरपि शनैः स्वात्मनि स्थापयित्वा हित्वा सर्वान् विशेषान् विगतगुणगणः पात्वसौ नस्तुरीयः पात्वसौ नस्तुरीयः। ॐमिति एतद् अक्षरम् इदगं सर्वं तस्योपव्याख्यानं भूतं भवद्भविष्यदिति सर्वमोङ्कार एव। यच्चान्यात्रिकालातीतं तदप्योङ्कार एव। सर्वगं हि एतद्ब्रह्म। अयमात्मा ब्रह्म। सोऽयमात्मा चतुष्पात्। जागरितस्थानो। बहिष्प्रज्ञः। सप्ताङ्ग। एकोनविंशतिमुखः। स्थूलभुग्वैश्वानरः। प्रथमपादः। स्वप्नस्थानो। अन्तःप्रज्ञः। सप्ताङ्ग। एकोनविंशतिमुखः। प्रविविक्तभुक्ततैजसो। द्वितीयपादः। यत्र सुप्तो न कञ्चन कामं कामयते। न कञ्चन स्वप्नं पश्यति। तत्सुषुप्तं सुषुप्तस्थान एकीभूतः प्रज्ञानघन एवानन्दमयो आनन्दभुक चेतोमुखः प्राज्ञ तृतीयपादः। एष सर्वेश्वर एष सर्वज्ञ एषोऽन्तर्यामी एष योनिः सर्वस्य प्रभवाप्ययो हि भूतानाम्। एष सर्वेश्वर एष सर्वज्ञ एषोऽन्तर्यामी एष योनिः सर्वस्य प्रभवाप्ययो हि भूतानाम्। सत्ताईस नंबर पर पेज पर। एष हि स्वरूपावस्थः सर्वेश्वरः साधिदैविकस्य भेदजातस्य सर्वस्येशिता न एतत् तस्मात् अत्यन्तर्भूतो अन्येषाम् इव। प्राणबन्धनं हि सौम्यं मनः इति श्रुतेः। अयमेव हि सर्वस्य सर्वभेदावस्थो ज्ञात्येष सर्वज्ञ एषोऽन्तर्यामी अन्तर्यामीन्तरनुप्रविश्य सर्वेषां भूतानां नियन्ता अपि एष एव अतः एव यथोक्तं सभेदं जगत् प्रसूयत इति एष योनिः सर्वस्य। यतः एव प्रभवाश् प्रभवश्च अप्ययश्च प्रभवाप्ययो हि भूतानाम् एव। अत्र एतस्मिन् यथोक्ते अर्थे एते श्लोकाः ते श्लोकाः भवन्ति। सो वेदांत में दो वादों की व्याख्या आपसे हो रही थी। एक है एक जीवाद और दूसरा है बहुजीववाद। बहुजीववाद में जो जीवों की संख्या है वो वास्तव में अनेक मानी गई है। दृष्टांत दिया गया कि एक बिंब सूर्य के अनेक प्रतिबिंब होते हैं। बिंब सूर्य एक ही है, लेकिन प्रतिबिंबित सूर्य अनेक हैं। इसी तरह से ब्रह्म एक है, लेकिन अनाद इतने अंतःकरण होने के कारण, अनगिनत अंतःकरण होने के कारण जो जीव हैं वो भी कैसे हैं? अनगिनत बना। इसको बोलते हैं बहुजीववाद। लेकिन एक दूसरा भी दृष्टांत दिया गया कि एक महाकाश में ही घटाकाश है, है ना? घटाकाश और महाकाश का अलग अलग अस्तित्व नहीं है, बना ना? घटाकाश का और महाकाश का अलग अलग अस्तित्व नहीं है। व्यावहारिक दृष्टि से थोड़ा बहुत अंतर कर सकता है कि वह व्यक्ति घटाकाश में अनाज भरता है तो दूसरे घटाकाश में पानी भरता है, तीसरे घटाकाश को रिक्त रखता है। उस घटाकाश का उपयोग करते हुए भी वह महाकाश का ही उपयोग कर रहा है। मतलब जो घटाकाश है, ठीक है, वही ही क्या है? महाकाश है।
समझना क्या कहा जा रहा है। जो घटाकाश है वही ही क्या है, महाकाश है, और उसी समय है महाकाश। बन गया, मतलब कुछ बनना नहीं है। पकड़ में आ रहा है? घटाकाश से महाकाश बनने में कुछ भी नहीं करना है, जानना है कि यह जो उपयोग है ये तो महाकाश में ही है, लेकिन मेरे व्यवहार के कारण एक सीमा आ गई, उसको क्या बोलते हैं, घटाकाश। उदाहरण दिया था, पत्नी और मां बनने में कुछ करना नहीं पड़ता। सोचो आप, व्यवहार की दृष्टि से वह पत्नी है और व्यवहार की दृष्टि से वो माँ है, लेकिन वास्तव में वह दोनों ही सच्चे बन गए। ये तो संदर्भ की उपयोगिता से बात कही गई है, बन गया ना। अब वेदांत में एक प्रणाली ये है कि वास्तव में जीव अनेक हैं ही नहीं, तो शासन करने की बात भी किसी पर बोलो जी नहीं आएगी। अब जो जहां तकलीफ है उस बात को समझना, कहाँ हमारे को कहाँ कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होने के कारण ये दोष आता है। एक ये गलत समझ है कि प्राज्ञ अलग है और ईश्वर अलग है, ठीक है। अच्छा, प्राज्ञ को हटा लें, तेजस अलग है और हिरण्यगर्भ अलग है। क्या पहले आपको ये क्लियर हो गया कि हिरण्यगर्भ ही तेजस है? हाँ, मांडुक्य के लिए तो एक बात आप याद रखना, मैं आपको भी कह रहा था, यदि समझ में आ गया, ठीक है, समझ में आ गया तो आप ये समझना कि 70% काम क्या हो गया आपका, हो गया, ठीक है। अब आपके पुण्य, आपका प्रारब्ध, आपकी साधना, ये जितना होगा ये इतना क्या होता जाएगा, लेकिन समझना ही मुश्किल है। पकड़ में आ रहा है? समझना ही मुश्किल है, क्योंकि ये समझ में आ जाए तो फिर कभी ना कभी तो वो बात, मतलब मुझे स्वामी जी ने इसका दृष्टांत दिया है कि फसल काटना आसान है और फसल आना भी कोई बड़ी बात नहीं है, देखो, लेकिन बीज का बोना, बीज का बोना बहुत मुश्किल है। अगर बीज बो दिया तो अब आप क्या करो, वेट करो, धैर्य धारण किया जाए। यदि बोया है तो कभी ना कभी तो फिर बोलो जी ये। अब हमारे साथ क्या एक, एक ये इच्छा जुड़ गई कि मैंने समझा और तुरंत समझने के साथ मुझे उसका तुरंत, बोलो जी, मुश्किल है, मुश्किल ये हो नहीं सकता। अच्छे अच्छे लोगों को नहीं होता, आपकी क्यों बात कही जाए। मतलब इसलिए मैंने आपसे कहा ये चीजें बौद्धिक स्तर पर बहुत समझ कर रख देनी है। अब आपको कोई चीज मिले सुने तो आप उसी दृष्टि से देखिएगा। किस दृष्टि से? जिस दृष्टि से आपने इस फाइल को क्या किया है, सेव किया है। पता किसी ने बात की और आपके पास वो फाइल सेव ही, अच्छा अभी तक क्या हुआ, अभी फाइल सेव ही नहीं है। अब चलो फाइल सेव करो। अब कोई आपसे बोलता है महात्मा, तो महात्मा लोग बोल के चले गए कि ब्रह्म ज्ञान पढ़ो तो मुक्ति होगी, जय महाराज जी की। लेकिन अब प्रश्न है, महाराज मुक्त ब्रह्म ज्ञान कहाँ से मिले? वो तो गए, वो तो गए। मतलब हर महात्मा यदि सही महात्मा है तो वो यही कहेगा ब्रह्म ज्ञान को क्या करो, पढ़ो। तो अब उस ब्रह्म ज्ञान को पढ़ने में इतनी जल्दी तो हर कुछ समझ में, तो पहले तो बौद्धिक स्तर पर ये बात क्लियर हो जाए, फिर तो आप जो कर रहे थे वही करो। धीरे धीरे अपने आप क्या हो जाएगी ये चीजें, धीरे धीरे क्लियर। तो पहला तो दिमाग में रखना है कि समझ में आ जाए, यही मेरी क्या है अभी सफलता है। भाई कई फिलॉसफी और कई चीजें आपने पढ़ी साइंस में, क्या उसी समय पढ़ते समय सब समझ में आ गई थी? मतलब टू टू ज़ा फोर ये रट लिया था, अब जब बड़े हो गए तब समझ में आता है। कई चीज़ें अब खुली कि नहीं खुली धीरे धीरे, तो ये भी तो एक साइंस है ना फिर। तो एकदम से तो इसमें तो बहुत ज़्यादा जिज्ञासा, बहुत ज़्यादा अंतःकरण शुद्धि, आपके पुण्य, आपके प्रारब्ध, आपकी गंभीरता, आपका धैर्य, आपका स्वाध्याय, आप पर कृपा, इतनी चीज़ें मायने रखती हैं, तभी धीरे धीरे क्या होती हैं चीज़ें। लेकिन ये चीज़ें आपके पहले शब्द में आपके मुख पर आएँ और आपके दिमाग में कहीं क्या होनी चाहिए, फीड होनी चाहिए कि ऐसा भी कुछ है, कभी मैंने ऐसा पढ़ा था। अब कोई महात्मा आपको मिल जाए और ऐसी बातचीत होवे तो उससे क्या कीजिए, उसको लिंक कीजिए, फिर आपको समझ में आएगा। तो पहले इस स्तर पर क्लियर करें कि हिरण्यगर्भ और तेजस दो अलग-अलग नहीं है। अब देखो हमारी समस्या ये कि हम वहां एक करने चले अभी। अच्छा क्यों नहीं है एक? मतलब व्यष्टि और समष्टि मतलब क्या?
हम अपने शरीर को
अगर मैं आपसे कहूं कि व्यष्टि और समष्टि का भेद क्यों,
अपने आप को परिच्छिन्न मानना शरीर
तो सीधी सी एक बात है, मैं अपने आप को उपाधि में घेर के ही देखो जी आप, अब आप सोचो बात वही आ गई फिर से। हिरण्यगर्भ और तेजस एक इसलिए नहीं हो सकते क्योंकि जब मैं हिरण्यगर्भ भी बनता हूं तो भी उपाधि से, और जब तेजस भी बनता हूं तो बोलो जी, और ये जो बात की जा रही है ये बोलो जी निरुपाधिक। जरा समझना, हम निरुपाधि को समझने के लिए भी उपाधि से ही समझते हैं। दोष समझ में आ रहा है क्या हो रहा है? निरुपाधि को भी समझते हैं किससे? तो आपको कहां से समझ में आएगा? प्रश्न एक ही होता है, प्राज्ञ हिरण्यगर्भ और तेजस क्यों अलग अलग हैं? बोले उपाधि के कारण। अगर उपाधि को हटा दिया जाए तो, तो बोले दोनों दोनों एक हैं। अब ये कहना आसान है कि उपाधि को हटा दिया जाए, लेकिन हटा के देखो आप। अच्छा एक पता नहीं फिर से इस चीज को देखो, जो तेजस है वो चेतन है या नहीं है? ना? जो तेजस है उसमें व्यष्टि की उपाधि है तो आपने उसको क्या बोल दिया है? तेजस। अच्छा जो हिरण्यगर्भ है वो क्या है? वो भी चेतन है या नहीं है? उसकी कौन सी उपाधि है? आप व्यष्टि और समष्टि की उपाधि को एक बार हटा दो, अब क्या बचा? वहां भी चेतन है और बोलो जी यहां भी चेतन, दोनों एक है। मतलब दो दो हैं ही नहीं। समझना जरा गलती कहां हो रही है। हिरण्यगर्भ और तेजस दो हैं ही नहीं, हिरण्यगर्भ ही तेजस है और तेजस ही हिरण्यगर्भ है।
आ रही बात समझ में? यहां क्या कहा गया, हम अपने आप को समझते हैं प्राज्ञ, और अब आपसे बोला गया कि आप क्या हो, बोलो जी, तो अब आपको क्या लगा, फिर से दूरी आ गई। क्यों? क्योंकि मैंने फिर अपने को किससे बांध लिया, शरीर से। मैं यही तो इसी शरीर की उपाधि को ही तो आपको क्या करना है, मतलब जो प्राज्ञ है वो एक अंतःकरण वाला जीव सुषुप्ति की उपाधि से उपहित, उसी का तो नाम है। मैं कह रहा हूं तुम अंतःकरण की उपाधि को हटा दो, ठीक है, अब क्या बन गए? कायदे से आप ईश्वर भी नहीं बने, आप चेतन बन गए। ईश्वर भी अज्ञानी है, सॉरी, और जीव भी अज्ञानी है। सच्चाई तो, सच्चाई तो चैतन्य है, जहां किसी प्रकार की कोई उपाधि, बोलो जी, नहीं। तो मैं आपको अभी इतना जो मेरी समझ में आया, जो अगर आपको सच्चाई देखनी है तो निरुपाधि को उपाधि से मत बन के देखें। निरुपाधि को उपाधि से जब भी देखेंगे तो आपको अपने से दूरी समझ में, थोड़ा दूर हटके तो देखें, तब आपको ये बात समझ में आएगी कि आप और वो दो, बोलो जी, एक हो। ये ऋषियों का यही ज्ञान रहा, इसीलिए तो बोला अहम एक घमंड नहीं है, याद रखना। <laughs> अहम ब्रह्मास्मि, ये एकता का सूचक है कि मैं ब्रह्म हूं, अयम आत्मा ब्रह्म, ये, ये एकता का सूचक है। वो तब है जब उसने क्या कर दी, अपनी जीवत्व की उपाधि को क्या कर दिया, हटा दिया, बस। अब वेदांत खेल इतना ही रह गया, किसी तरह से जीवत्व की उपाधि को क्या कर दिया जाए, बस ये हटा तो जो पहले से है वो अपने आप क्या हो गया, खुल गया। अब देखो इस चीज को भाष्यकार ने बहुत ही सुंदर बात कही, मैं तो टीका टिप्पणी भी है जो मेरी समझ में आई। भाष्यकार कहते हैं, देखो मैंने स्पष्ट इसीलिए बोला, एष ही स्वरूपावस्था। देखो जी फिर से देखना, ये भाष्य जो कह रहा है मैं आपको उसका सारांश आपके सामने, यदि मुझे लगता है कि मैं जीव हूं, ठीक है, तो आप पक्का जानो आपके लिए ईश्वर है, कोई नहीं मना कर सकता, कोई नहीं मना कर। और यही सच्चाई है, यही सच्चाई है। ध्यान रखना, बहुत गलत हो जाएगा, और ये गुरु की भी गलती है, समझने वाले की गलती, कि एक तरफ मैं अपने आप को जीव भी मानूं, ठीक है, और दूसरी तरफ मैं ईश्वर का क्या कर दूं, बोलो जी, निषेध भी कर दूं। ध्यान से समझना, मैं जीव भी मानूं और ईश्वर का क्या कर दूं, तो ये, ये कहीं की कोई ज्ञान नहीं है, पागलपन है। यदि मुझ में जीवत्व है तो फिर ईश्वर भी है। ध्यान रखना, जिस क्षण आप में जीवत्व नहीं है उस क्षण ईश्वरत्व भी। जब हम सुषुप्ति में होते हैं, समझाने के लिए कहा गया कि यदि तुम में जीवत्व नहीं है तो तुम्हारे लिए उस समय ईश्वर भी, फिर कौन है? चैतन्य। एक समझाने, अगर जीवत्व है तो ध्यान रखना आप, कोई संत इस बात को नहीं मना करेगा, आपके लिए ईश्वर भी है। और सरल भाषा में, यदि मैं अपने आप को रिसीवर पाता हूं, भक्ति आ गई देखो ये, यदि मैं अपने आप को रिसीवर पाता हूं, रिसीवर पाता हूं मतलब मैं ये समझूं कि मैं नियम में हूं। नियम में हूं मतलब, नियम में हूं मतलब मैं किसी के शासन में हूं। आप ध्यान रखना, आपके ऊपर कोई शासक पकड़ में है। यदि मैं नियम में हूं, शुरुआत वहां से नहीं करनी, नियामक को हटाना है, ना ना ना, मैं नियम में हूं तो फिर हम अभी पहला चेंज कहां करते हैं, उसको हटा दिया, उसको हटाया और मैंने अपने आप में कोई बदलाव, लो जी, तो ये तो क्या बड़ी विक्षिप्त मानसिकता की बात हो जाएगी।
नियामक नहीं।
व्यक्ति क्या समझेगा अपने आप को, ईश्वर भी नहीं है, मैं हूं तो मुझे दे कौन रहा है। इसका मतलब आपने अपने जीवत्व को अभी हटाया, तो पहले तो आप जीवत्व को हटाओ, जीवत्व को हटाओ। आ गया समझ में? तो ये बात गांठ बांध के रखिएगा। इसीलिए श्रुति कोट करते हैं, एष ही स्वरूपावस्था सर्वेश्वरः साधिदैविकस्य भेद जातस्य। देखो, सर्वस्य ईशिता न एतत् तस्माज्जात्यंतर भूतो अन्येषाम इव प्राण बंधनम ही सौम्य मनः। देखो क्या बोला है, प्राण बंधनम ही सौम्य मनः। ये जीव किसी के नियंत्रण में है, ध्यान रखना। मेरे ख्याल से आपको ये बात अब समझ में आ गई होगी, ये क्यों, मतलब हमारी परेशानी की जो जड़ है वो ये है। वो क्या है जड़? कि मैं अपने आप को सदैव किसी न किसी संदर्भ में ही देखता हूं। मैंने इसलिए आपसे कहा था, पता नहीं आपने हल्के में लिया उसको। कोशिश करें हम अपने आप को बिना किसी संदर्भ के देखने की कोशिश करें। अच्छा, कितने लोगों ने किया? कोशिश करो, आपको क्या रिजल्ट आया? कोशिश करनी। और भगवान ने इसलिए आपको एक सुषुप्ति की उपाधि दी। वो उपाधि क्या दी पता है? जाओ वहां तुम कुछ बने हुए। अब देखो कितनी, कभी लगता है गॉड गिफ्ट है। अभी अभी जिसमें हम लोग आए, हम किस उपाधि में थे सोते समय? पुरुष थे, स्त्री थे, साधु थे? यदि थे तो आप नालायक हो, ठीक है। अगर नहीं थे तो फिर लायक थे, समझो आप, और उसी लिए आनंदित हैं। इसी मतलब जो बोला जाता है ना, जो शास्त्रों में जो कहा गया वो मुझे पता है, जिसको परमहंस बोला गया है, जिसको अवधूत बोला गया है, वो अवधूत और परमहंस वही थे जिनको अपने जीवत्व का कोई भान पकड़ में आ रहा है, इसलिए वो नग्न भी घूमे तो उसके लिए कोई बड़ी बात। व्यास जी के पुत्र कैसे थे सोच, क्योंकि वहां शरीर का भान ही नहीं है। आप सोचो, अब जिसको अपने शरीर का भान ही नहीं, जीवत्व ही नहीं, तो क्या आनंद में रहेगा? कैसी बात। यहां तक कि वेदव्यास में था, देखो मैंने सुनाया होगा, मतलब नहाते समय स्त्रियों ने जब जा रहे थे तो उन्होंने वस्त्र डाल लिए, लेकिन सुखदेव महाराज के जाने पर नहीं डाले वस्त्र, वो वैसे की वैसी ही नहीं। व्यास जी को दिक्कत हुई कि पिता के जाने पर वस्त्र डाल लिए, पुत्र के जाने पर कुछ नहीं किया आपने। बोले नहीं नहीं, उसकी आंख में, उसके व्यवहार में दिखता है कि उसको अपने जीवत्व का कोई भान है ही नहीं, लेकिन आप में अभी है। हाँ, राजा भरत, वो तो बहुत, वो तो बहुत कितने एक हिरन का जन्म लिया, एक साधु का जन्म लिया, फिर चौथे जन्म में, तीसरे जन्म में वो लाइन पर आए। लेकिन यहाँ तो ये पैदा होते ही बोलते भगे, सुना ना आपने, पैदा होते ही भगे, नग्न भगे। और मुझे तो बहुत अच्छा दृष्टांत लगता है, हालाँकि कठोर है, मैं सुनता हूं तो जब हुए और थोड़ा बड़े हुए किसी तरीके से बोलते हैं पकड़ के रखा व्यास जी ने इनको, भाग जाते थे। तो प्रश्न ये था कि उन्होंने कहा कि क्या करना क्या है, बोले मुक्ति प्राप्त करनी है। तो व्यास जी ने बहुत अच्छे से समझाया, देखो शादी करो, ब्याह करो, गृहस्थ आश्रम का निर्वाह करो, और गृहस्थ आश्रम से किस में चले जाओ, बोलो जी संन्यास में, और संन्यास से जाके क्या ले लो, बोलो जी मुक्ति ले लो। यही हमारे यहाँ शास्त्र में बताया गया। क्या बताया गया है? पहले गृहस्थ में जाओ, पहले ब्रह्मचर्य, फिर गृहस्थ, फिर वानप्रस्थ, और फिर तो बोले मैं नहीं कहता कि तुम मत प्राप्त करो मुक्ति, लेकिन जो एक चैनल जा रहा है उसके, उसके जरिए से ही तो जाओगे। और आपको पता है मार्बलस उत्तर दिया है किसने? शुकदेव जी ने। पहली बात उन्होंने बोली, आपको क्या लगता है कि ब्रह्मचर्य आश्रम रहने से मुक्ति होती है? किससे बोला? तो बोले ब्रह्मचर्य का अर्थ आम आदमी यही समझता है कि विवाह, यही समझते ना लोग। तो उन्होंने बोला है <laughs> क्या किन्नर लोग मुक्त हो गए पिताजी? वाह, बहुत सुंदर तड़ाका दिया गया। व्यास जी से पूछा है किन्नर मुक्त हो गए? नहीं मुक्त हुए। अच्छा, गृहस्थ आश्रम में बोले आता हूं, सामने ही अपने पिता को पूछते हैं आप मुक्त हो गए? अरे लो जी, देखो जी, आप तो गृहस्थ में हो ना, आप मुक्त हो गए? नहीं हुए। तीसरा प्रश्न, ये जितने वानप्रस्थी जो वन में ऋषि मुनि रह रहे हैं वो मुक्त हो गए? नहीं हुए। ये जितने लाल वस्त्र पहनकर माला पहनकर घूम रहे हैं ये सन्यासी, ये सब मुक्त हैं? बोले नहीं है। फिर बोले मुक्ति का लेना देना किसी आश्रम से। वाह, यही सत्य है, सच भी यही है।
पकड़ में आ रहा है ना? न मुक्ति का लेना देना ब्रह्मचर्य से है ना, ये तो एक व्यक्ति को मर्यादित बनाने के लिए है बस, याद रखना। संन्यास भी मतलब कहने की बात है कि संन्यास से मुक्ति हो जाती और संन्यास में भी आपने कुछ पढ़ा लिखा है ही नहीं तो किस बात की मुक्ति? सोचो आप। बात समझ में मैं बात ये आपसे कहना चाहता था, बिना किसी उपाधि के मैं अपने आप को दो महीने देखने की कोशिश करूं, मैं कुछ नहीं हूं। फिर आप देखो आपके साथ, अब आपका कोई अपमान कर दे तो बोलो जी,
कोई दिक्कत नहीं।
अच्छा कोई सम्मान कर दे,
तो
करके देखो तो बड़ी मजा आती है। अब छोटे छोटे ऐसे दृश्य, एक, एक बच्चे ने अपने पिता के ऊपर लात दे मारी। अच्छा कोई पड़ोसी का बच्चा आए और उसके सीने पे लात दे मारे तो, तो वही, वही व्यक्ति, बोलो जी,
नाराज
वो लड़ाई करता है, बट यही व्यक्ति ने लात दे मारी तो उसने कुछ भी विरोध, सब खेल हमारी उपाधि और क्रियाएँ वही हुई।
नहीं।
लात उसने भी मारी, लात पड़ोसी वाले ने भी मारी, फिर क्यों आप कुलकुला गए? क्योंकि मैं पिता हूँ।
पिता
वाह, देखो जी, कोई बुरा नहीं लगा। मतलब खेल सिर्फ उपाधि का है। मैं कह, क्रियाओं से कुछ नहीं हो रहा है। एक क्रिया वही व्यक्ति करता है तो अच्छी लगती है और दूसरे व्यक्ति करता है तो मुझे बुरी लगती है। वो इसका कारण है अच्छे और बुरे लगने का, क्योंकि मैं किसी उपाधि से, बोलो जी, मैं किसी उपाधि से उपहित नहीं हूँ। कैसे पता करूँ? बोले सुषुप्ति जाओ और आप इस बात को एनालिसिस कीजिए कि जब आप रात में सोए थे, हाँ जी, तो किस उपाधि में थे? मैं पढ़ने और पढ़ाने के लिए नहीं कह रहा हूँ, आप जरा सोचो क्या थे, सोचो। अभी सोते समय तक कुछ थे, उस समय क्या थे? उस समय ये भी नहीं कह सकते कि मैं चेतन था। पकड़ में आ रहा है? वो भी एक उपाधि बन जाती। पकड़ में आ रहा है? उसी को अब आप बताओ, प्राज्ञ और चेतन में क्या फर्क रह गया?
सुषुप्ति में न तो प्राज्ञ है, न तो ईश्वर है, न तो यही अवस्था है। ध्यान रखना, नशे में भी यही अवस्था होती है।
यही तो दिक्कत
नशे मतलब इसमें एक लाइन आती है कि व्यक्ति जो पर्यावसान, अब मैं अच्छा शब्द यूज कर रहा हूँ, पर्यवसान मतलब आखिरी जहाँ खत्म होता है। जैसे सभी नदियों का जो पर्यवसान है वो कहाँ है? गंगा। इसको बोलते हैं पर्यवसान। जीव सब, जीव का पर्यवसान ब्रह्म में ही है। अब ये सब वाक्य हैं, पता नहीं। स्वामी जी का, सुधान जी का एक बहुत ही पेट साधकों के सभी क्रियाओं का, सभी कर्म का पर्यवसान ब्रह्म में ही होना चाहिए, ब्रह्म स्मृति में ही होना चाहिए, तो वो कर्म और क्रियाएं सार्थक हैं। जिस पर जिसका पर्यवसान, हाँ बोलो जी, ब्रह्म में ना हो, हाँ वो ठीक दिशा में नहीं है। अब आपको ये बहुत गोपनीय और लीक से हट कर बात बता रहा हूं मैं आपको, उसको शेयर करता हूं आपसे, बहुत हट के बोल रहा हूं मैं। जैसे आप परिवार के लोग बैठते हैं ना, तो हमारे यहाँ लोकतांत्रिक प्रणाली भी में मिशन की, सभी को अपनी बात रखने का हक है। तो आप जो देखते तो भाई, हम Acharya और स्वामियों को भी अपनी बात रखने का क्या है बोलो जी, हक। एक ऐसा जब कॉन्फ्रेंस होती है तो उसमें हमारे और लोगों के सिवाय चौथा कोई नहीं हो सकता, चिन्मय मिशन के साधु संन्यासी इसके अलावा। देखो जी, मैं बहुत अच्छी आप बताऊं, मैं अभी कबाड़ी में किताब बेच रहा था, उसमें वो किताब निकल रही, मैंने लिखा था, वो लेक्चर था 2004-5 का, सुबोधन जी का। उन्होंने कहा था कि मिशन की जितनी भी क्रियाएं हैं, मिशन इसलिए श्रेष्ठ नहीं है कि यहाँ पढ़े लिखे साधु हैं। देखो जी, बहुत सुंदर बात बोली है। मिशन इसलिए श्रेष्ठ नहीं है क्योंकि यहाँ आश्रम अच्छे हैं। बहुत सुंदर। मिशन श्रेष्ठ वह कहलाता है जिसके मिशन की हर गतिविधि पर्यवसान ब्रह्म में होवे। देखो जी, हर गतिविधि का पर्यवसान ब्रह्म में होवे, वही गतिविधि ही अच्छी मानी जानी चाहिए।
मतलब हर गतिविधि से आपको ईश्वर की कृपा का एहसास होना चाहिए, यही साधना है। यदि एक साधु, एक ब्रह्मचारी, एक स्वामी ज्ञान यज्ञ करता है और उसको ज्ञान यज्ञ करते समय गतिविधियां संचालित करते हुए ईश कृपा का एहसास होता है जी, तो वह ईश कृपा, वह गतिविधि ब्रह्म से ही उसको क्या करने वाली है, जोड़ने वाली है। यदि गतिविधि का पर्यवसान ब्रह्म में न होवे, समाज सेवा में होवे, हो हो, तो बोले वो समाज सेवा ब्रह्म ज्ञान की ओर नहीं ले जा सकती। बहुत बड़ा वाक्य बोला है। बहुत आध्यात्मिक मिशन हैं जो सामाजिक हैं, लेकिन पर्यवसान, बोलो जी, पर्यवसान ब्रह्म में नहीं है। जरा समझना क्या कहा जा रहा है, पर्यवसान ब्रह्म में ही होना चाहिए। मैं अपने नाम, मैं अपने यश और मैं अपने चेले में ही इतना फंस गया कि उपनिषद सब क्या हो गया, छूट गया। तो जो पर्यवसान होना चाहिए वो तो, तो इसको बोला जाएगा रास्ते की दुकान को ही देखकर आप क्या हो गए, बोलो जी फंस गए। जहां जाना चाहिए वहां तो आप बोलो जी जा ही नहीं पाए। तो ये हम लोगों के लिए था, वो सीनियर थे इसलिए उन्होंने सबके सामने एक बार, बहुत लोगों ने, हर आदमी के भी, उनके भी बहुत सारे विरोधी होंगे, पर उन विरोधियों ने भी इस बात को सराहा कि ये एक बहुत ही सुंदर बात कही गई है और क्रियाकलाप को करते समय ये ध्यान रखना चाहिए कि कहीं इसका पर्यवसान ब्रह्म के अलावा कहीं और तो नहीं हो रहा है, तो वो क्रिया भी क्या हो जाएगी। तो मैं इसलिए आपको बोला, ये पर्यवसान शब्द से मुझे याद आया। बहुत सुंदर लेक्चर है उनका, मैंने जब मैंने उनको ही सुना था उस समय तो मज़ा आ गई ये सब। और देखो वहाँ पे भी इसी से ही संबंधित ज्ञान बातें हुई, बात मिशन की भी होती है लेकिन जोड़ा किससे गया, ब्रह्म ज्ञान से ही जोड़ा। अच्छा,
यही तो भक्ति का भी यही अंतिम लक्ष्य तो यही है।
बट भक्ति ही जीवन का अंतिम लक्ष्य। कब तक हम और ईश्वर दोनों अलग अलग रहेंगे, कब तक हम रोएंगे और कब तक तुम आओगे, हम रोते रहें तुम हंसते रहो, यही हुआ ना। तो इसलिए बोला गया भक्ति जीवन का अंतिम लक्ष्य। और आपने जिसने भागवत सुनी, मैं यही बात बोल के बोलूं, भक्ति को भागवत में क्या बोला गया है?
कर्मों का समर्पण।
गाय बोली गई है, याद आ रहा है? एक माँ माँ कब कहलाती है? जब उसके पुत्र हो। तो पुत्र होने पर उसको जो स्त्रीत्व है, जो उसकी जो स्त्रीपना है, वो अपने आप को धन्य समझती है। कब? जब उससे क्या हो गया, कोई पुत्र और पुत्री क्या हो गई, तो समझती मैं पूर्ण हो गई। ठीक है, जिसलिए स्त्री देह दिया भगवान ने, वो हमने क्या किया, वो हमने प्रोड्यूस किया। एक पुत्र पुत्री मैंने क्या किया, उत्पन्न किया। भक्ति को वहां क्या बोला गया है? मां। यदि भक्ति का पुत्र उत्पन्न न होवे तो भक्ति जी <laughs> क्या कहलाएगी? सोचो, बांझ कहलाएगी। देखो यही हुआ ना, भक्ति का पुत्र कौन? बोले ज्ञान। अब देखो आप भागवत में क्या, वो ज्ञानी तो लेटा था और वैराग्य, और ज्ञान लेटा है और भक्ति दुखी है। जरा देखना, भागवत कथाकारों ने उल्टा सीधा कुछ तो भी बोल बोल के भक्ति और ज्ञान की लड़ाई करा दी। भक्ति रो रही है, क्यों? क्योंकि उसका पुत्र, किसी के पुत्र को आप तकलीफ दो तो मां परेशान तो बोलो जी होगी होगी। और यदि पुत्र उत्पन्न ही नहीं हुआ तो मां के ऊपर एक बोलते हैं कि ये स्त्री क्या है, बांझ है। भक्ति करते करते जी ज्ञान उत्पन्न न होवे तो वो भक्ति कोई बड़ी सैल्यूट करने वाली नहीं है। इसका मतलब भक्ति अंतिम लक्ष्य, जब तक कि उसका पुत्र कौन ना उत्पन्न हो जाए। अच्छा नहीं बोले भक्ति बड़ी है कि ज्ञान? अब ये लोग कोई बड़ा नहीं है। ये बड़ा और छोटे की बात कहाँ से आ गई, मुझे नहीं समझ में आता। लोग जनरली यही प्रश्न करते हैं, भक्ति बड़ा है कि ज्ञान? अरे भक्ति से ही जन्मा है कौन? तो कहना है तो कह लो भक्ति बड़ी है, कोई इसमें दो राय नहीं। और किसी अच्छे साधु को कोई कष्ट नहीं होगा, मैं बताऊं आपको। लेकिन भक्ति के अगर ज्ञान ना होवे तो भक्ति खुद ही नहीं समझती अपने आप को श्रेष्ठ। आप सोचो, वो रोती है पकड़ में। तो जीवन का लक्ष्य भक्ति नहीं है, जीवन का लक्ष्य क्या है? ज्ञान।
ज्ञान मिलने के बाद भक्ति भी करनी चाहिए।
होती है वो भक्ति, फिर उसको क्या बोलते हैं पता है? वो भक्ति मांगने वाली भक्ति नहीं होती। <laughs> वो भक्ति क्या होती है? आपने मुझको इतने दिया इसलिए मैं ये सब कर रहा हूं।
ग्रैटिट्यूड।
मतलब दो तरीके से हाथ जोड़े जाते हैं।
एक हाथ इसलिए जोड़ा जाता है कि मुझे चाहिए, और एक हाथ इसलिए जोड़ा जाता है कि आपने मुझे इतना। दोनों में जो क्रियाएं हैं वो कैसी हैं?
से
एक है, बना ना? क्रियाएं एक हैं, भाव दोनों के।
अलग।
जो संत लोग ये सब करते रहते हैं ना, वो वो भी मंदिर जा रहे हैं, ऐसा कर रहे हैं, तो वो कोई मांगने के लिए नहीं जा रहे हैं, वो अपने आप को क्या शो कर रहे हैं? ग्रेटिट्यूड। तो, तो भक्ति फिर किसी मांग को लेकर नहीं होती। और आपको एक बात बताएं, उसको भक्ति कहते भी नहीं है। <laughs> पकड़ में, इसलिए नहीं कभी भक्ति किसी क्रिया को नहीं कहते, पकड़ में आए ना, वो ज्ञान ही है। तो हाथ जोड़ना भी एक ज्ञान है, नीचे झुकना भी एक, बोलो जी, ज्ञान की <coughs> निशानी है। अरे तो मैं जो आप विषय चल रहा था ध्यान रखना। भाष्यकार स्पष्ट लिखते हैं, स्वरूपावस्था ही एव, वह स्वरूपावस्था में वह प्राज्ञ ही, ध्यान रखना, प्राज्ञ मतलब जीव, जीव मतलब कौन? हम और आप, हम ही ईश्वर हैं, हम ही ईश्वर हैं। ध्यान रखना, कब? जब हम किसी उपाधि में उपहित नहीं हैं, ये याद रखना। हाँ, जब मुझे ये लगे कि मैं नियम में हूं तो मेरे ऊपर कोई कंट्रोल करने वाला भी है, मुझे कर्म का फल मिलता है, यस, तो यू हैव टू से मुझे किसी ने, बोलो जी, दिया। बेईमानी कभी नहीं करनी चाहिए, बेईमानी करने की जरूरत, मुझे लगता है मिला, कई संत लोग होते हैं उन्हें कुछ नहीं लगता, वो ईश्वर से भी बातें कर लेते हैं, ये तो देगा ही देगा ये, लो जी, अरे क्योंकि उनका लेवल ऐसा है, ध्यान रखना। आप उनकी तरह नकल मत करो, उनके ऐसे संबंध हैं, वो अपने लेवल पे कर, आप उसकी नकल मत करो, फिर आप भुगत जाओगे। Mandukya पढ़ा और आपने ईश्वर ईश्वर है ही नहीं, लो जी कौन ईश्वर? बोले मैं, आप लो जी, और अपना जीवत तो आपका जीवित है। मतलब मैंने बोला दूसरे की भूख लगे तो आप बोलते हो सच्चिदानंद हो तुम तो, और जब अपना भूख लगे तो खाने खाने के बाद बोलते मैं सच्चिदानंद ब्रह्म, मैं तो नित्य बुद्ध मुक्त हूं। ये तो कोई बात नहीं होती। दोनों स्थिति में समान रहने की कोशिश करनी चाहिए। तो ये जो शब्द है वो देखना, स्वरूपास्थाम एव, यही पकड़ना, स्वरूप की स्थिति से दोनों अलग हैं, उपाधि दृष्टि से दोनों, बोलो जी। अब इस बात पे ही बहुत सारी कारिका लिखी गई। अब इसको मैं अगले सत्र से आप मंडे से लूंगा, ये क्या है आगे।
ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम श्री गुरुभ्यो नमः। हरि ओम।